कम्युनिकेशन स्किल्स में लास्ट टाइम हमने बात शुरू की थी कि रिसीविंग एम्पथेटिकली जो बेसिक था कि जो चार कंपोनेंट्स हैं Non Violent Communication के, जिसमें ऑब्जर्विंग, फीलिंग, नीडिंग और रिक्वेस्टिंग है। एक तो हम अपने एंड पे कर रहे थे, अब हमने ये देखना है कि दूसरे इंसान के साथ किस तरह गुफ्तगू की जाए कि वो अपने लिए भी ये काम करे और हमारे साथ यानी सही तरह से कनेक्ट हो सके, यानी उसको भी ये तरीका आ जाए, फॉर्मली सीखे बगैर उसको भी ये तरीका आ जाए। उसमें मैंने आपको ख़ास तौर पे बताया था कि कौन-कौन से ऐसे किलर्स होते हैं, एम्पथी के किलर्स होते हैं, उनको इस्तेमाल नहीं करना। फिर ये कि दूसरे इंसान फीलिंग्स और नीड्स उनको कैसे अंडरस्टैंड करना। अच्छा, इसके बाद जब हम किसी से बात कर रहे होते हैं तो और हम चाह रहे होते हैं कि समझ जाएं कि उसको मेरी बात पता चल गई है सही तरह के नहीं, तो हम उसमें क्या करते हैं, उसको कहते हैं रिफ्लेक्ट बैक करो। आपको याद है ना, मैंने ये बताया था आपको। उसमें चांसेस होते हैं कि दूसरा इंसान कहता है कि क्यों, मैं क्यों रिफ्लेक्ट बैक करूं, तुम्हें लगता है मैं बेवकूफ़ हूँ, मुझे समझ नहीं आई, इस तरह की बात कह सकता है। तो हम उसमें जुमला क्या बोलते हैं कि नहीं, मैं इसलिए चाह रही हूँ कि आप रिपीट कर दें जो मैंने आपको कहा है, ताकि अगर मैंने गलत तरीके से बात की है या मैं नहीं सही कम्युनिकेट कर सकी तो मैं उसको रिपीट कर दूं या उसको क्लैरिफाई कर दूं। लेकिन जब हम दूसरे इंसान से बात कर रहे होते हैं तो अब हमने, क्योंकि उसको सिखाना है ना, हमने उसके लिए रिफ्लेक्ट करना है, वो नहीं हमें कह रहा। मसलन एक दूसरा इंसान आपसे बात कर रहा है और आप चाह रहे हैं कि वो कहे मुझे कि रिफ्लेक्ट करो, लेकिन वो तो नहीं कह रहा, उसको तो नहीं, उसने तो नहीं कम्युनिकेशन का तरीका सीखा हुआ। तो उसके लिए जो टर्म यूज़ की जाती है वो होती है पैराफ्रेजिंग। अब हम क्या करते हैं, हम जो बात वो कह रहा होता है हम खुद रिपीट करते हैं। जैसे उसने कहा कि ये काम कर दो, तो हम कहते हैं अच्छा आप ये चाह रहे हैं ये करो, या पैराफ्रेज करें उसकी बात को। जब हम पैराफ्रेज करते हैं तो इससे दूसरे इंसान को ऑटोमेटिकली एक चांस मिल जाता है कि अगर उसने ये नहीं कहा तो वो उस बात को करेक्ट कर सकता है, उसको रिपीट कर सकता है। इसी तरह उसको एक अपॉर्चुनिटी मिल जाता है कि जब वो बात सुनता है ना, मसलन आपसे किसी ने कोई बात की और आपने कहा कि आप मुझसे ये करवाना चाह रहे हैं, आपका दिल चाह रहा है कि मैं इस एक्टिविटी को इस तरीके से करूं, और वो किसी और तरीके से करना चाह रहा था, तो उसको खुद सोचने का मौका मिलता है कि मैंने शायद या तो बात सही नहीं कन्वे की या जुमला ही गलत बोल दिया। आप देखिए, हम भी कई दफ़ा जब दूसरा इंसान हमें कुछ बताता है तो हमें अंदाज़ा होता है कि कोई ब्लंडर हो रहा है, मेरे एंड से ही कोई ब्लंडर हो गया है, मुझे इस तरीके से बात नहीं करनी चाहिए थी, मुझे ये जुमला नहीं बोलना चाहिए था। तो यूजुअली जो हम जुमले बोलते हैं वो कैसे होते हैं, जैसे हम किसी को कहते हैं कि तुम्हें क्या महसूस हो रहा है और तुम क्या चाहती हो और मुझे तुम्हारी बात समझ नहीं आती। तो जब भी हम इस किस्म के जुमले बोलेंगे, जो हमारे सामने इंसान खड़ा है उसकी एक्चुअल रियलिटी को कि वो बोलना क्या चाह रहा है, वो महसूस क्या कर रहा है, उसकी नीड क्या है, फीलिंग्स और नीड्स को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस देनी होती है जब भी हम किसी से गुफ्तगू करते हैं। और अगर हम उसकी फीलिंग्स और नीड्स को समझे बगैर उसको कोई भी बात कहते हैं, कोई भी, चाहे हम अपनी तरफ से ये भी कह रहे हो कि मुझे तुम्हारी बात समझ आ रही है, लेकिन अगर हम इस तरीके से बोलते हैं तो उसकी वजह से क्या हो जाता है कि वो हमारा कॉन्फ्लिक्ट दूसरे इंसान से बढ़ जाता है, क्योंकि दूसरे इंसान को लगता है कि हम उसकी बात जो है वो समझ नहीं रहे। तो ये सेफ रूट नहीं होता कन्वर्सेशन करने का कि हम फीलिंग्स और नीड्स को अंडरस्टैंड किए बगैर किसी इंसान से बात करें। जो एक ऑब्जर्वेशन है कुछ एक्सपर्ट्स की वो ये है कि people feel safer if we first reveal the feelings and needs within ourselves, जिसकी वजह से वो कोई क्वेश्चन आ रहा होता है। यानी लोगों को अगर हम बता देना कि मेरी ये नीड है, मैं इस वजह से आपसे बात कर रही हूँ, मुझे ये महसूस हो रहा है, हम क्या करते हैं यूजुअली बात करते हुए
आप ये कह रहे हैं, आपका ये आपका ये मतलब है।
हम अटैकिंग पोजीशन में आते हैं। तुमने ये नहीं किया, तुम ऐसे हो,
तुम मेरी बात नहीं समझ रही।
तुम्हें तो कभी नहीं मेरी बात समझ आनी। हमारा कहने का तरीका ये होता है कि कोई फ़ायदा नहीं है तुमसे बात करने का, तुम्हें नहीं कोई बातें समझ आती। यानी हमारे ना टॉन्ट्स होते हैं और दूसरा इंसान बताना चाह रहा होता है बड़े सिंपल वर्ड्स में कि मेरी नीड क्या है, लेकिन वो बता नहीं पाता। अगर एक जुमला आप कहते हैं कि क्या किया तुमने, उसकी बजाय अगर हम उनको कहें कि मैं ना थोड़ी फ्रस्ट्रेट हो रही हूँ, मुझे नहीं समझ आ रही कि मैं सिचुएशन से कैसे डील करूँ, मुझे ये नहीं समझ आ रही कि तुम क्या महसूस कर रही हो, और अगर मुझे आप बताओ तो maybe you know we can resolve this challenge. क्योंकि मसला ये होता है, ये जो पैराफ्रेजिंग होती है, इस वक्त तक हमारे इमोशंस बहुत हैवीली इन्वेस्ट हो जाते हैं। हम इतने ज़्यादा इमोशनल हो जाते हैं, जितने ज़्यादा आप इमोशनल हो जाएंगे आप उतनी ज़्यादा बड़ी गड़बड़ करेंगे।
अगर हम अपनी बात नहीं समझा रहे या दूसरों की बात नहीं समझ रहे तो हम थ्रेटनिंग वे में आ जाते हैं।
जी बिल्कुल ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे ही है। जब भी हम अनश्योर हों, हमें मैसेज नहीं सही तरह से समझ आया, तब हम क्या करते हैं, अगर हम इमोशनल हो जाते हैं तो हम वो जो पैराफ्रेज करते हैं ना, उसमें हम गेस वर्क कर रहे होते हैं, और गेस वर्क में हम कहीं ना कहीं जजमेंट्स भी डाल रहे होते हैं, कहीं ना कहीं क्रिटिसिज्म भी डाल रहे होते हैं, कहीं ना कहीं कोई ना कोई ऐसी नेगेटिव बात कर रहे होते हैं। दूसरा इंसान भी जो होता है ना, वो हमसे ऑफेंड होना शुरू हो जाता है। ये जो उन्होंने बात की कि जब हम बहुत ज़्यादा ट्रिगर्ड हो गए हों तो फिर हमें क्या करना चाहिए, किस तरह से बात करनी चाहिए। सबसे पहली बात तो ये कि जब भी आप ट्रिगर्ड हैं, कभी भी उस मसले को हल करने की कोशिश ना करें। मैंने अक्सर देखा है कि हमें लगता है ऐसी सिचुएशन में कि this is life and death matter, अगर मैंने अभी नहीं हल किया तो फिर पता नहीं क्या हो जाएगा।
और यूजुअली बहुत सारे ऐसे मसले जो होते हैं वो प्रोसेस के तौर पे होते हैं, वो साल हर साल से चल रहे होते हैं।
फिर तो मसला वो रहेगा ही नहीं ना, हम पॉज कर गए तो।
Exactly exactly. जब आप थोड़ी देर के लिए पॉज करते हैं और आप अपने आप को बताते हैं कि इस वक्त I am to emotional और मैंने नहीं इस पे बात करनी। जैसे मैं बताऊं, घर वाले हमारे होते हैं ना, तो उनको हमारी बॉडी लैंग्वेज से समझ आ जाती है कि फ़लाँ को बुरा लगा, इसको अच्छा नहीं लगा। और मैंने देखा अगर आप खामोश रहें ना तो वो अपने रवैयों को ज़्यादा बेहतर करते हैं। देखिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना किसी पे चीखते थे, ना किसी को किसी के साथ ज़्यादती करते थे। क्या करते थे, क्या आता है उनके बारे में? चेहरा सुर्ख हो जाता था, गुस्सा उनको आता था, लेकिन जुबान से नहीं बोलते थे।
जुबान से नहीं।
बाकी लोग इसी वजह से मोहतात हो जाते थे। हम अपने घरों में देखें कि जो ऐसे बुजुर्ग हों, ऐसे लोग हों जो कि इस तरह का रवैया दें तो क्या हो जाता है, हम भी मोहतात रहते हैं उनके साथ, हम भी बेहतर रहते हैं। और मैंने ये चीज़ खुद एक्सपीरियंस की जब मैं पढ़ती रही और ज़ाहिर है मैंने अपने ऊपर थोड़ा कंट्रोल ज़्यादा करने की कोशिश की, तो एक दो दफ़ा ऐसे ही हुआ, मैं बच्चों में से किसी के कमरे में गई तो मुझे ऐसे फील हुआ, कुछ साल पहले की बात है, मुझे ऐसे फील हुआ कि मुझे देखकर उन्होंने ना कोई विंडो क्लोज की है। अच्छा, एक दफ़ा हुआ, आपको फीलिंग फ़ौरन आ जाती है ना कि बच्चा कोई एक्टिविटी ऐसी कर रहा है। मैं चुप करके गुजर गई। मैंने सिर्फ हल्का सा पूछा कि क्या कर रहे हो, तो उसने भी कोई इधर उधर का जवाब दे दिया। अच्छा, मैं चली गई। एक दो दिन बाद फिर गुजरी तो फिर मैंने ये देखा, तो मैं फिर उसके पास गई। बड़ा मेरा अपना दिल धड़क रहा था, बुरी हालत थी। तो मैंने पूछा कि कि मुझे ऐसी फीलिंग आई है, मैंने इस तरह कहा, मुझे ऐसी फीलिंग आई है कि आपने मुझे देखकर ना कोई आ, कोई अपनी विंडो क्लोज की है। तो उसने कहा नहीं, मैंने नहीं की क्लोज, आप देख लें बेशक। मैंने कहा you sure? उसने कहा हाँ श्योर। मेरा पता नहीं दिल मेरा बहुत मूड सा ख़राब हुआ, तो मैंने बस यूँ देखा और मैं चुप करके अपने कमरे में आ गई। उसके बाद ना मैं निकली नहीं कमरे से, मैं बोली नहीं। आप सोचिए थोड़ी देर के बाद किसी बहाने से वो मेरा बच्चा मेरे कमरे में आया, उसने मेरे से बात करने की कोशिश की। मैंने सिर्फ हल्का फुल्का जो नॉर्मल सा जवाब था, जैसे उसने यही पूछा फलां चीज़ कहाँ पड़ी हुई है, तो मैंने भी ना बिल्कुल सिंपल सा बस इस तरह कहा कि वहाँ चेक कर लो, वहाँ पड़ी होगी। नहीं, मैंने इग्नोर नहीं किया, मैंने पूरा जवाब दिया, लेकिन I was very hurt. Hurt ही होते हैं ना, पेरेंट्स होते हैं तो हम हर्ट होते हैं कि हमारा बच्चा, हम इसके लिए इतनी जान मार रहे हैं, वो हमें ट्रस्ट नहीं कर रहा, हमसे बात नहीं कर रहा। So I was very hurt. तो वो बाहर गया, वापस आया और उसने मुझे आके कहा कि are you okay?
हम्म।
मैं कहा no, I am not okay. इतनी अच्छी हमारी कन्वर्सेशन हुई और उसने कहा क्यों नहीं? मैंने कहा बस आ, मुझे अच्छा नहीं लगा। आ, हो सकता है आपने गलत काम ना किया और मुझे क्योंकि ऐसी फीलिंग आई, मैं मदर हूँ ना, मुझे ऐसी फीलिंग आई।
हम्म।
तो उसने मुझे कहा कि नहीं, रेस्ट एश्योर्ड, मैंने कुछ नहीं ऐसा किया, और अगर आपको ऐसी फीलिंग आई है तो I am sorry and I will make sure कि मैं आइंदा कभी कोई ऐसा काम ना करूं जिससे मतलब आपको ऐसी फीलिंग आए। और मुझे लगा बाद में है इतना आसान था ये मसला हल करना। यानी इसके बरक्स यूजुअली टिपिकली क्या होता है, आप कहते हैं अभी दिखाओ, अभी खोलो, और तुम्हारा तो ये मैंने लैपटॉप और ये फ़ोन तोड़ देना है, और आइंदा अगर तुमने इस्तेमाल किया तो फिर तुम देखना।
दिखाओ। हम्म।
और मैंने तुम्हारे अब्बू को भी बताना है, और फिर देखना कि वो क्या दुर्गत बनाएंगे, फिर तुम सीधे सीधे होगे या सीधी होगी।
थ्रेट्स पे आ जाते हैं।
थ्रेट्स पे हम आते हैं। जब हम थ्रेट्स पे आते हैं तो बच्चा क्या करता है?
कहता अच्छा देख लो।
बच्चा कहता है जो करना है कर लें।
मेरा बच्चा
कर लो देख।
नहीं, वो मेरा बच्चा तो कहता है कि अगर आप मोबाइल इसलिए रख रही हैं कि मैं नमाज़ पढ़ूँगा तो फिर आप मुझे मोबाइल के लिए नमाज़ पढ़ने को कह रही हैं, अल्लाह के लिए नहीं कह रही।
अच्छा, ये तो हम बच्चों की बात कर रहे हैं ना, यानी मैं आपको मिसाल वो दे रही हूँ जो हमारे नीचे है, हमारी अथॉरिटी में है। आप शौहर से कर लें, आप किसी कुलीग से कर लें, रिश्तेदार से कर लें, किसी से भी आप थ्रेटनिंग तरीके से बात कर लें तो वो बंदा आगे से वो बिल्कुल बैकफायर होता है।
उसकी असल में स्पेस खत्म हो जाती है कि that he can take a back foot and do think about it.
hmm, बिल्कुल। इसमें एग्जैक्टली वो ये बता रहे हैं कि पैराफ्रेजिंग जो होती है ना, वो दूसरे इंसान के लिए इतनी बड़ी स्पेस क्रिएट कर देती है कि वो सोचता है अपने बिहेवियर को कि मुझे कहाँ मॉडिफाई करना है, कब करना है, और उसको ना थोड़ा सा उस पाथ की स्पेस भी देनी पड़ती है।
कहते हैं ना, जब बिल्ली को बंद करें ना कमरे में तो थोड़ा सा होल पीछे छोड़ दें, क्योंकि जब आप एकदम कमरे में जाएगी तो आपको अटैक करेगी।
हम्म।
पीछे होल होगा तो फिर आपको कुछ नहीं कहेगी, उसको पता है मैं यहाँ से निकल सकती हूँ।
हम्म। हम्म।
ये पैराफ्रेजिंग आप कह रही हैं, इसका मतलब पॉज दे के फिर पॉजिटिव जुमला बोलना है कोई, ये क्या कहना है इसको?
देखिए, इसका तरीका ये होता है ना कि जब आपसे कोई भी कोई बात कर रहा है ना, तो उसमें कह रहे हैं कि रूल ऑफ थंब क्या है। रूल ऑफ थंब ये है, जब एक स्पीकर कोई बात आपको बता रहा है और वो आपसे कोई रिस्पॉन्स चाह रहा है और वो अगर बहुत ज़्यादा इमोशनल हो चुका हुआ है तो आपने उसकी बात को दोहराना है, जिसमें आप उसकी फीलिंग और नीड्स के बारे में बात करेंगे। बच्चे की एग्जांपल लेते हैं, मैंने नहीं जाना आज स्कूल, तो हम क्या कहते हैं, जूता लगाऊंगी, छुट्टी करके तो देखो तुम, हिम्मत कैसी है कहने की, तुमने बेकारी की जिंदगी गुजारनी है, तुम निकम्मे रह जाओगे।
चलो तो
हमारा वो एक लेक्चर स्टाइल शुरू हो जाता है। फौरन सोचें कि एक बच्चा जो हेल्दी स्टेट ऑफ माइंड में होता है वो क्यों नहीं स्कूल जाना चाह रहा, क्या वजह है, उसकी फीलिंग और नीड्स क्या है कि ओ, आप आप थके हुए हैं, इस वजह से आपको लग रहा है आप स्कूल नहीं जाना चाह रहे, आपको कोई प्रॉब्लम हो रही है वहाँ पे, इस वजह से आपको लग रहा है कि आप स्कूल नहीं जाना चाह रहे। जब आप ये करते हैं तो अब वो बच्चा अपने बिहेवियर के बारे में फिर सोचता है, वो ये सोचता है कि मेरी फीलिंग क्या है और मेरी नीड क्या है, और वो फिर उसके मुताबिक कोई रिस्पॉन्स देता है। अगर वो कहता है नहीं बस वैसे ही, या कभी कहता है मुझे टीचर नहीं अच्छी लगती, अच्छा अगर वो कहता है टीचर नहीं अच्छी लगती तो हम फिर क्या कहते हैं,
सब टीचर्स अच्छे होते हैं।
टीचर को नहीं ऐसे कहते, पढ़ना तो है, अब तो ये ज़रूरी है। देखिए हमने माइंड बनाया हुआ है कि हमने उसे स्कूल भेजना है, ये नहीं है कि हमने छुट्टी करा लेनी है, स्कूल भेजना है, लेकिन अब हम उसे कम्युनिकेट कैसे कर रहे हैं वो उसूली बात है। मैंने इसे शुरू में आपको कहा था, हमारी प्रॉब्लम ये है कि हम समझते हैं कि अगर मैंने इससे ज़्यादा कोई जुमला बोल दिया, बच्चा चौड़ हो जाएगा, बच्चा स्कूल नहीं जाएगा, वो शख्स काम नहीं करेगा और मैं उसे करवा लूँ। आप देख लें जितने लड़ाई झगड़े बढ़ेंगे वो काम भी नहीं होगा, वो काम भी नहीं होगा जिसके लिए आप इतना लड़ रहे हैं, और आपका रिलेशनशिप इतना ख़राब हो जाएगा कि आप एक दूसरे का मुंह नहीं देखना चाहेंगे। तो फ़ायदा क्या हुआ? क्योंकि रिलेशनशिप का ही तो प्रेशर होता है जो कि आप किसी इंसान को देते हैं। हमारे कल्चर्स में क्या, हमारे कल्चर्स में ये है, अगर हम किसी इंसान से डायरेक्ट बात करते हैं फीलिंग्स के बारे में तो वो यूज टू नहीं होता, अजीब सी बात लगती है। कभी कभी ये भी हो जाता है वो इंसान वैसे ही समझता है कि मेरे पर कोई अटैक कर रहा है, उसको नहीं समझ आती कि मैंने अपनी फीलिंग्स और नीड्स उनके ऊपर कैसे बात करनी है। लेकिन जब हम आहिस्ता आहिस्ता बात करते रहते हैं, थोड़ा थोड़ा डिस्कस करते रहते हैं, अपने बिहेवियर्स को चेंज करते रहते हैं, तो दूसरा इंसान भी बहुत ज़्यादा अच्छी तरह रेडी हो जाता है बात करने के लिए। जब हम पैराफ्रेज कर रहे हैं तो टोन ऑफ वॉइस बहुत इंपॉर्टेंट है। मैंने ना बहुत ज़्यादा कोचिंग में भी देखा है कि जब लोग आकर, जो बहुत ज़्यादा घर में लड़ाई झगड़ा हुआ होता है ना, तो जब लोग आकर मुझे बताते हैं ना, तो बताते हैं, मैं बहुत प्यार से बताते हैं कि मैंने ना ये, मैंने तो सिर्फ इसको ये बात की थी, और साथ ही कहते हैं मैंने इसी टोन में की थी, और वो जो साथ दूसरा इंसान है वो यूं यूं सर हिला रहा होता है कि नो वे, क्योंकि आप इमोशनल होते हैं ना उस वक्त, आपको नहीं समझ आ रही होती,
इमोशनल में हाँ, जो आप कह रहे होते हैं आपको खुद भी नहीं याद होता कि मैंने ये बात कही थी।
नहीं पता होता, आप बिल्कुल भूल चुके होते हैं। तो टोन जो है ना वो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होती है कि आप किस तरह बात कर रहे हैं। और जितना हम नेगेटिवली बात करते हैं, जितना हम एक अथॉरिटेटिव तरीके से बात करते हैं कि ये काम तुमने इसी तरीके से करना है, तो हम उनको क्या बता रहे हैं कि मुझे बिल्कुल पता है तुम्हारे अंदर क्या हो रहा है, हुँ? तुम्हारे दिमाग में क्या चल रहा है, तुम करना क्या चाह रहे हो, तुम्हारा मास्टर प्लान क्या है, और इसलिए जो मैं बता रही हूँ तुमने वही करना है। आप देख लें, हम ऐसे ही होते हैं, इतने हम श्योर होते हैं कि दूसरा इंसान ही गलत है, तो फिर हमने दीन में क्या सीखा है? ये जो गुमान वाली बात है कि अच्छा गुमान करना चाहिए हर एक से, हम क्यों ऐसा सोचना शुरू कर देते हैं कि दूसरा इंसान ही जो है ना वो इतना ज़्यादा बुरा है? तो हमारी जो टोन होती है वो क्या कम्युनिकेट करती है, हम उसको ये बता रहे हैं कि मुझे सब कुछ समझ आ गई, जबकि टोन क्या कम्युनिकेट करे, मुझे लग रहा है कि मैंने ये समझा है, I am not sure about it, इसीलिए मैं पैराफ्रेज करके ये चीज़ चेक आउट करना चाह रही हूँ कि मुझे ये बात समझ आई है कि नहीं आई है, कि मैंने गलत तरीके से बात तो नहीं समझी। फिर इसी तरह से एक और जो बहुत इंपॉर्टेंट काम करने का होता है पैराफ्रेजिंग में, जब हम पैराफ्रेज कर रहे हैं तो हम अपनी नीयत को चेक करें, मैं तो नहीं उसकी बात को घुमा कर किसी और डायरेक्शन में लेके जा रही, क्योंकि हमारे अंदर एक और स्टोरी चल रही होती है, दूसरे इंसान के अंदर एक और बात चल रही होती है।
तो मेरी अगर इंटेंशन में वो पक्की बात आ गई ना कि इसने ये जान के किया है, ये ऐसे हुआ है। अभी मैं एक किसी चैलेंज से डील कर रही थी तो मैं दो लोगों की ज़रा सुलह सफाई करवाना चाह रही थी। तो एक पार्टी जो थी वो तो बड़ी सुलह सफाई पे थी और जो दूसरी पार्टी थी वो उनके बारे में इतनी बदगुमानी कर रही थी। मैं उसे बार बार समझा रही थी कि देखो मैं तुम दोनों को जानती हूँ, मुझे तुम दोनों का पता है और मुझे ये अंदाज़ा है कि वो जो दूसरी पार्टी है वो नहीं गलत सोच रही तुम्हारे बारे में, लेकिन उसने इतनी इतनी मतलब इतने बुरे अल्फाज में उसके बारे में बात की कि मैं परेशान हो गई। और उससे क्या हुआ, ताल्लुकात बहुत ख़राब हो गए उनके, क्योंकि आपकी नीयत का सही होना जो है ना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। जब हमारी नीयत ख़राब हो जाएगी, मतलब हमारी नीयत में कुछ और बात आ जाएगी, कोई एजेंडा आ जाएगा कि मैंने ना इससे ये काम इस तरीके से ही करवाना है, तो फिर क्या हो जाएगा कि दूसरा इंसान जब हमसे बात करेगा वो इंटिमिडेटेड होगा, वो नहीं हमारे साथ कंफर्टेबल होगा, वो बात करते हुए पहले से तैयार होगा कि इसने कुछ कहना है। और उसकी वजह से क्या होगा कि क्योंकि उसको ये फीलिंग आएगी कि I am less than a human, मैं तो अच्छा इंसान ही नहीं हूँ। मुझे बहुत ज़्यादा इस बात की तकलीफ़ होती है कि मेरे पास कई यंग बच्चियाँ जो आती हैं ना, वो मुझे कहती हैं कि आपके अलावा कभी किसी ने हमें ये नहीं कहा कि तुम्हारे अंदर पोटेंशियल है, आपके अलावा कभी किसी ने ये नहीं कहा कि मुझे तुम में बहुत खैर नज़र आती है, मुझे तुम बहुत अच्छी लगती हो। अगर एक हमारा बच्चा या एक हमारा कोई फैमिली मेम्बर दुख में है, हम बाहर जाके हर एक के साथ वो दुख समेटते हैं, लेकिन हम अपने इमीडिएट क्लोज फैमिली मेम्बर्स जो हैं उनको ये नहीं दे पाते हैं। आपने इनकार करना है, प्यार से इनकार कर दे, नहीं बेटा ये नहीं हो सकेगा, बस बात ख़त्म। दोबारा है, दोबारा गले लगा इनकार करते हैं कि ये नहीं हो सकता।
अक्सर लोगों की घर में कोई नेचर और होती है और बाहर सारे लोग उनकी तारीफ करते हैं।
एक्चुअली पता है क्या होता है, हमारी शेम होती है, यानी हम अगर अच्छे लर्नर बन जाए ना, हम ये कहें कि अगर मुझे घर में मेरे से कोई रिलेशनशिप नहीं हैंडल हो रहा मैं कर लूँ, और इसमें ये नहीं होता कि हम मुनाफिक होते हैं, मसला ये होता है कि हम एक एनवायरनमेंट में जब लगातार रह रहे होते हैं ना, और वहाँ पे हमारे इमोशंस बहुत हाई होते हैं।
पता नहीं क्या है। हाँ।
मसलन मैंने भी अगर अपने बच्चे का मसला हल करना है ना, तो मैं बहुत इमोशनल हूँगी, तो वहाँ पे मुझे बहुत मोहतात होने की ज़रूरत है और बहुत केयरफुल। जिसके साथ मेरे इमोशंस इन्वेस्टेड नहीं है, किसी और का बच्चा है या किसी और का फैमिली मेम्बर है, उसको मैं बहुत आसानी से मशवरा दूंगी। लोग जो कोचिंग के लिए आते हैं वो ये भी कहते हैं मैं बाकी लोगों के लिए इतनी अच्छी काउंसलर हूँ, पता नहीं मैं अपना मसला नहीं हल कर सकती। तो मैं उनको कहती हूँ आप फिक्र नहीं करें, मैं भी अपना मसला नहीं हल कर सकती, मैं भी किसी से मशवरा करके मसला हल करती हूँ। क्योंकि जब आपका अपना चैलेंज होता है तो आपके जज्बात होते हैं बीच में, आपके स्टेक्स हाई होते हैं।
घर में हमें पता है घर वालों ने कहाँ जाना है, इसलिए हम उनके बैरियर हटा के बात करते हैं। बाहर हमें इस, इस बात का डर होता है कि अगर मैंने इसके साथ कोई भी इस तरह की बात की तो मेरा ये रिलेशनशिप ब्रेक हो सकता है। तो ये बड़ा वाज़ेह फ़र्क है जो हम घर वालों के साथ, वो जो कह रही है ना घर में हम कुछ और होते हैं, उसकी वजह ये वहाँ बैरियर नहीं होता, हमें
हाँ, घर में कुछ और होते हैं।
हाँ
डर नहीं होता कि इन्होंने कहाँ जाना है।
हाँ।
हाँ, मतलब टेकन फॉर ग्रांटेड भी हो जाता है रिलेशनशिप। एक और चीज़ इंपॉर्टेंट हमने समझनी है कि जब हम ये पैराफ्रेजिंग कर रहे हैं तो प्लीज़ बार बार ये याद रखें, इसमें हम दूसरे इंसान की फीलिंग्स और नीड्स को समझ रहे हैं।
हम पता है अक्सर जब पैराफ्रेजिंग भी करते हैं या दूसरे शख्स से बात करते हैं तो हमारा एजेंडा ये होता है कि मैंने इस शख्स के बिहेवियर को चेंज करना है और उसको कैसा बनाना है,
जैसा मैं चाहती हूँ।
जो मेरे दिमाग में है, मैंने इसको वैसा बनाना है। इससे फिर बहुत बड़ी खराबी जो होती है हमारी हो जाती है। अच्छा, इसी तरह कुछ लोग होते हैं वो कहते हैं क्या ज़रूरत है किसी पे वक्त बर्बाद करने की कि मैं जी बार बार पैराफ्रेज करूं। वो जैसे माओ को कहा जाए कोई बात तो वो क्या कहती हैं, ये लातों के भूत हैं, ये जी ये बड़े ढीठ हैं, ये नहीं ठीक होने वाले, इनके साथ सख्ती करनी पड़ेगी, इनको जूता लगाना पड़ेगा, जब तक मारेंगे नहीं ये ठीक नहीं होंगे। और फिर हम क्या करते हैं कि हम बच्चों के साथ, बड़ों के साथ, किसी के साथ पैराफ्रेज नहीं करते। मैं अपने पोते को देख रही थी तो हमने इन दिनों ऑब्जर्व किया, अब वो दो साल का होने वाला है, दो साल के लिए हम क्या कहते हैं, टेरेबल टूज। तो हमने नोट किया कि अगर वो थोड़ा सा कहीं पे हो रहा हो ना, चीख रहा हो, रेजिस्ट कर रहा हो, उसको सिर्फ वो बात आराम से करके बता दी जाए कि ये कर लो और ऐसे कर लो, वो दो मिनट सोचता है और एकदम सेटल होता है और वो काम करना शुरू कर देता है। और जैसी उसकी तारीफ करो वो इतना खुश होता है, इतना मुस्कुराता है, उसको बताओ कि तुमने ये काम कितना अच्छा किया है। मैं इतनी हैरान होती हूँ, अपने बच्चों के बिहेवियर्स को मैंने और तरह से देखा, लेकिन अब मैं अपने ग्रैंड किड्स के बिहेवियर को देख रही हूँ तो वो एक और एंगल से ना मैं समझ रही हूँ कि ह्यूमन बिहेवियर्स कितने मज़े के होते हैं ना, कि आप थोड़ा सा उनके साथ प्यार और नरमी से बात करें तो कहाँ से कहाँ तक पहुँच जाते हैं। अच्छा, फिर इससे थोड़ी सी आगे बात करते हैं कि हमने एम्पथी है उसको सस्टेन करना होता है, क्योंकि हमारे साथ प्रॉब्लम क्या होती है कि हम क्विकली चाह रहे होते हैं मसले हल हो जाएं। लॉन्ग टर्म में ये बात करना बड़ा मुश्किल लगता है। हम कहते हैं फिर करना पड़ेगा, फिर करना पड़ेगा, ये तो बहुत थका देने वाला काम है। और हम बड़ी हरी में होते हैं, हम कहते हैं जल्दी से इस मसले की तह तक मैं पहुंचूं और उसको हल कर लूं। और इसी वजह से हम क्या करते हैं कि हम उनको वो स्पेस नहीं क्रिएट करने देते, यानी आपको ना स्पेस को बढ़ाते जाना होता है, उस स्पेस को अंदर की कि वो खुद सोचें, वो खुद सोचें, वो खुद फैसला करें, वो क्या बात बोल रहे हैं। यानी मैंने आज तक नहीं देखा कि मेरे पास कोचिंग में कोई फैमिली मेम्बर आया हो, उसके साथ कोई चीख चला रहा था और इसने भी जवाब दिया और ये खुश हो रही है, कहे जी मैंने मैं बड़ा खुश हूँ, मैंने इसको जवाब दिया। हमेशा जब दो अफराद आपस में लड़ रहे होते हैं, बाद में दोनों को बैड फीलिंग्स आती हैं, रिग्रेट्स होते हैं, चाहे वो मियाँ बीवी हैं, चाहे वो वैसे रिश्तेदार हैं, ऑफिस वर्कर्स हैं, पेरेंट्स और बच्चे हैं।
रिग्रेट्स होते हैं।
बच्चों को भी अच्छी फीलिंग नहीं आती और माँ बाप को भी अच्छी फीलिंग नहीं आ रही होती। तो ये जो सिलसिला होता है, इसीलिए क्या करना होता है कि थोड़ा सा उनको ना स्पेस देनी होती है। जैसे अक्सर माएँ आ जाती हैं और अगर ऐसी बात कहती हैं कि जी मेरा बच्चा तो बिल्कुल इम्पॉसिबल है, कोई मेरी बात ही नहीं सुनता, और उस वक्त वो क्या हो रही होती है कि बहुत डेस्परेट हो रही होती हैं कि किसी तरह से भी मैं अपने बच्चे को बात सुनवा दूं और बात समझा दूं। लेकिन अगर उस माँ को ये बताया जाए कि देखो you are not touching the feelings of the child, तुम उस बच्चे की फीलिंग को नहीं अंडरस्टैंड कर रही हो, तुम सिर्फ उस बच्चे में या तो गिल्ट इंड्यूस कर रही हो या अपने अंदर गिल्ट लेकर आ रही हो। और अगर मदर से जब वो ऐसी कोई बात करे उससे ये पूछ लिया जाए कि क्या आपको लग रहा है कि you are a failure, कि आप एज अ पेरेंट अपनी परफॉर्मेंस नहीं सही दे पाए? उसको फिर एकदम वो झटका लगता है कि हाँ, ये देखिए ना, अक्सर औकात जो हम डांट रहे होते हैं, हम बच्चे के साथ डेस्परेट हो रहे होते हैं, क्यों हो रहे होते हैं? हम ये फील करते हैं कि I have failed as a parent, मैंने तो सारी जिंदगी ये मेहनत की थी, तो ये मेरे बच्चे के साथ जो है ना ये क्या हो गया।
दूसरे का बच्चा ऐसा है, मेरा बच्चा ऐसा हो गया है।
लेकिन अगर उनको ये बताया जाए कि अगर आपको लगता है कि भाई you have failed as a parent, discourage feel कर रही हैं, तो क्या ये जो बिहेवियर अभी आप देने वाली हैं, उसको डांटने वाली हैं, उसको बहुत सख्ती से रेप्रिमांड करने वाली हैं, उससे वो बच्चा वो काम कर लेगा? अब आपने स्पेस क्रिएट कर दी, आप उनको बताएं कि आपकी नीड क्या है ना, आप you want to feel like a good mother, आप ये सक्सेस स्टोरी अपनी जनरेट करना चाहती हैं कि जी मैंने अच्छा काम किया और अपने बच्चे का भी फायदा चाह रही हैं। सबसे बड़ी बात तो ये दुनिया और आखिरत का फायदा चाह रही हैं। तो आप फिर अपने अंदर भी वो स्पेस क्रिएट करें। जब आप अपने अंदर वो स्पेस क्रिएट करेंगे कि ये वाला बिहेवियर देने से तो बच्चे ने ये काम नहीं करना, थोड़ा सा आगे देख लें, कौन सा फिर मैंने जुमला बोलना है, कौन सी बात करनी है जिससे जो डिजायर्ड रिजल्ट है वो आए। कई दफा आप कहते हैं लेकिन ये तो मुझे फिर छह महीने करना पड़ेगा। सिर्फ अपने रिलेशनशिप पे वर्क करें, जो मसले उनके बारे में बिल्कुल बात करना छोड़ दें। जब माहौल अच्छा होगा ना, फिर वो तरीका सीखें कि हमने अब अपने बच्चों से जो हम करवाना चाह रहे हैं कम्युनिकेट कैसे करना है। यानी उस मसले की रेपिटेशन इतनी करते हैं ना, और कोई बात ही नहीं हो रही।
और कोई बात नहीं।
बच्चे जो हैं वो अपने अपने कमरों में रहते हैं, वो इवन खाना डाल के भी ले जाते हैं, लड़ाई हो रही है ज़रा ज़रा सी बात पे वो बच्चे आपस में भी लड़ रहे हैं और माँ बाप से भी लड़ रहे हैं, और माँ बाप परेशान हैं, माँ बाप यही कह रहे हैं कि हम तो मसला हल करना चाह रहे हैं। आप सिर्फ ये करें, जैसे खाने की मेज़ पे बैठे हैं, सिर्फ गपशप लगाएं, हालचाल पूछें एक दूसरे का, मज़े की चीज़ बनाएं। और दूसरा ये कि जितना आप उसको अपने से दूर करेंगे वो और गलत चीज़ों में जाएगा, उसको आपकी मेंटोरिंग चाहिए है, ठीक है ना। किसी भी रिलेशनशिप में ये करना पड़ेगा। एक और जो बात एम्पैथी के हिसाब से हमने समझनी है ना, दो मसले अगर हमारे अंदर बहुत ज़्यादा हों तो हम किसी दूसरे इंसान को कुछ नहीं दे सकते। नंबर वन, अगर हम खुद स्टार्व कर रहे हैं एम्पैथी के लिए, अगर हमें कभी किसी ने एम्पैथी नहीं दी, हमने उसका मज़ा ही नहीं चखा, हमसे किसी ने प्यार से बात नहीं की। मैं कितनी ऐसी मदर्स को जानती हूँ या ख़वातीन को जानती हूँ जिनको बचपन से बहुत सख्ती के साथ, बहुत रिजिड पैटर्न से रेज किया गया, तो वो क्या समझती है, यही सही तरीका है। ये क्या फीलिंग शीलिंग, वो कहती है कि अंग्रेज़ों का काम है। मतलब आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत देखें ना, कितने प्यार से बात करते थे, कितने अच्छे तरीके से डील करते थे। हम जब दीन भी पढ़ाते हैं, आप देखें, आप आपके साथ वो लोग जुड़ते हैं जिनको लगता है कि इनको मेरा ख्याल है, I am important for them.
अभी आपको फीलिंग्स की बात करनी है तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये ना कि वो एक बच्चा था उमैर, उसने एक परिंदा पाला था, उसका नुगैर नाम था। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा मुस्कुरा कर उससे पूछते थे कि उमैर तुम्हारे नुगैर का क्या हाल है।
हम्म
अब आप देखें उनको पता था ना कि फीलिंग्स इस बच्चे की कितनी उसके साथ है,
फीलिंग्स, यस।
उस बर्ड के साथ है।
परिंदे, हाँ बर्ड के साथ है। उन्होंने फौरन उनसे पूछा।
हम उसकी अम्मा से पूछते हैं कि आपने इसको ये पेट रखने दिया है तो उसको संभालता कौन है, और माँ कहती है जी बस जी इनका शौक पूरा कर रही हूँ, सारा काम मैं करती हूँ, इनको मैंने डांट के रखा हुआ है, इनको मैंने ये समझाया हुआ है। ठीक है, अगर हम स्टार्व्ड हैं फॉर एम्पैथी तो हम किसी और को क्या देंगे? हमारी अपनी बैटरी कम है, हमारा अपना खजाना नहीं है, हम किसी और को लोन देने के क्या लोन देने का कैसे करेंगे? तो इसका क्या मतलब होता है, अगर आपको लगता है आपको कभी एम्पैथी नहीं मिली तो उसका मज़ा तो चखें, उसका मज़ा चखें। जब आप मज़ा चखेंगे ना फिर आपका दिल चाहेगा मैं दूसरे को दूं। बा-, ऐसी तमाम बातें याद रखें जहाँ पर किसी ने आपके साथ एम्पथाइज किया और आपको कितना अच्छा लगा, आपको कितनी अच्छी फीलिंग है। आप देखें कभी कभी हम बहुत गमज़दा होते हैं तो कोई दोस्त हमारा ख्याल रखते हैं। जब हमारी फैमिली में किसी न किसी की डेथ होती है तो जब लोग आते हैं हम कितने टच्ड होते हैं उस वक्त कि कितने लोग मेरा ख्याल कर रहे हैं, कितने लोग आकर मुझे पूछ रहे हैं। हमारी खुशी का मौका होता है तो कोई उसमें शामिल होता है, हमें मुबारकबाद देता है, हमें कितना अच्छा लगता है। हमारी किसी चीज़ की कोई तारीफ़ करता है, अच्छा कोई हमारे हमें सिर्फ ये कहता है तुम परेशान लग रही हो, तुम्हारी तबीयत ठीक है, हमें कितना अच्छा लगता है कि अच्छा यू नो जब आप वो टेस्ट चखते हैं ना एम्पैथी का, फिर आपका भी दिल चाहता है। उस वक्त इंसान कहता है कि मुझे भी इसी तरह किसी का ख्याल रखना है, मुझे भी किसी को पूछना है, मुझे भी अपने इर्द गिर्द जो प्या-, मेरे प्यारे हैं उनमें इन्वेस्ट करना है इस तरह से। दूसरे वो अफराद एम्पथाइज नहीं कर पाते जिनके अपने अंदर कोई पेन बहुत ज़्यादा होती है। जो कम्युनिकेट करने वाला है, जो लिसनर है, अगर उनके अंदर पेन बहुत ज़्यादा होगी और आप एम्पथाइज भी कर रहे हैं तो देयर इज़ अ पॉसिबिलिटी कि उसको वो बात जो है वो सही तरह से समझ ना आए। तो फिर क्या करना होता है, अपनी पेन को हील करना होता है। उसकी भी जिम्मेदारी हमारे अपने ऊपर होती है ना। और अगर हमें लगता है कि दूसरा इंसान बहुत पेन में है तो फिर उसकी पेन को अंडरस्टैंड करना होता है। उसको शुरू में सिर्फ ये बताना होता है कि आई अंडरस्टैंड, ये तुम्हारे लिए बहुत डिफिकल्ट मोमेंट है, ये तुम्हारे लिए बहुत पेनफुल बात है। बस आप अगर ये कह देते हैं और दूसरे इंसान को ये फील हो जाए कि मेरी पेन को इन्होंने अंडरस्टैंड किया है, तो उससे भी बड़े मसले जो होते हैं ना वो हल होना शुरू हो जाते हैं। अगर आपको लगता है कि आप खुद बहुत ज़्यादा पेन में हैं तो रो लिया करें थोड़ा बहुत, उसमें सार्केस्टिक नहीं होना चाहिए, आराम से कह सकते हैं बस I am feeling lot of pain, मुझे बहुत तकलीफ सी हो रही है। लेकिन अगर हम पेन के साथ रहते हैं, लैक ऑफ एम्पैथी के साथ रहते हैं, तो फिर हम दूसरों को ब्लेम करते हैं। इस चीज़ से अपने आप को बचाना है। अपने आप को हील करने के बजाय, अपने आप को ठीक करने के बजाय हम दूसरों पे सारे इल्ज़ाम जो है ना वो डालना शुरू कर देते हैं।